Hi everyone, welcome to study journey. Friends, ये उन कैंडिडेट्स के लिए एक गुड न्यूज़ है जिनका भी रिजल्ट में Rlv था या किसी भी कारण से आप लोगों का वेरिफिकेशन के कारण से चाहे आप नहीं पहुंच पाए थे या आपका वेरिफिकेशन अच्छे से हो नहीं पाया था और आपका htet का जो रिजल्ट है वो Rlv शो हो रहा था, तो उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। आप लोग देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन है। In continuation to this office notification number इतना, और उसके बाद क्या दिया हुआ है, आपके रोल नंबर दिए हुए हैं। जो htet 2 और 3 दिसंबर को हुआ था उसमें R L U M C R L E result, result late eligibility court case R L D R L V in the above said notification has have been declared as under, यानी जिनका भी क्लियर हो चुका है तो आप लोग देख सकते हैं कि पहले भाई जिनका प्रीवियस रिजल्ट क्या था, Rlv था, तो अब वो क्या कर चुके हैं, क्वालिफाई कर चुके हैं। डिक्लेयर्ड रिजल्ट में 90 क्वालिफाइड, 98 क्वालिफाइड, सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं। लगभग 48 प्लस कैंडिडेट्स आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे। 48 है या 46 है, इतने टोटल इसके अंदर लिस्ट के अंदर कैंडिडेट्स हैं। ये जो लिस्ट है मैं आप लोगों के साथ टेलीग्राम पर शेयर कर रही हूँ, तो आप लोग वहाँ से जा कर के अपना भी इसके अंदर चेक कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग कमेंट करते थे कि उनका रिजल्ट अभी भी Rlv शो हो रहा है, RLD शो हो रहा है, RL शो हो रहा है, तो उनका सब कुछ सॉर्ट आउट हो चुका है। जो भी लोग क्वालिफाई करते थे वो सब क्वालिफाई कर चुके हैं। इस प्रकार से आपको लिस्ट देखने को मिलेगी। पहले आपका डिस्ट्रिक्ट नेम, उसके बाद आपके रोल नंबर, लेवल दिया हुआ है, कैंडिडेट का नेम दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे देखिए डिक्लेयर्ड रिजल्ट, पहले क्या था, Rlv था, लेकिन अब क्या हो चुका है, 90 पे क्वालिफाई हो चुका है। तो आप लोग जाकर के देख सकते हैं 98 कैंडिडेट्स हैं जिनका रिजल्ट क्वालिफाई हो चुका है। और जल्द ही आप लोगों की जो मार्कशीट है वो भी आपके होम एड्रेस पर सेंड कर दी जाएंगी। तो जैसे भी उस में भी कोई भी इंफॉर्मेशन होगी आप लोगों को दे दी जाएगी। आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी इस वीडियो में इतनी ही अपडेट थी, कोई और अपडेट होगी तो आप लोगों को जल्द ही दी जाएगी। Thanks for watching me, thanks for watching this video.